जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे माघ पूर्णिमा साल 2021 में कब मनाई जाएगी और किस दिन व्रत वाली पूर्णिमा होगी और किस दिन स्नान दान की पूर्णिमा मनाई जाएगी। इसके अलावा हम बात करेंगे कि माघ पूर्णिमा का क्या महत्व है और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और चंद्रोदय का शुभ समय क्या है। और साथ ही हम बात करेंगे कि माघ पूर्णिमा की पूजा विधि और व्रत के नियम क्या हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और साथ ही वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे शास्त्रों में माघ स्नान की और व्रत की बड़ी महिमा बताई गई है। माघ मास की प्रत्येक तिथि पुण्य पर्व है, उसमें भी maghi purnima का विशेष महत्व बतलाया गया है। माघ मास की पूर्णिमा तीर्थ स्थानों में स्नान दान आदि के लिए परम फलदायी बताई गई है। तीर्थराज प्रयाग में इस दिन स्नान, दान, गौदान एवं यज्ञ का विशेष महत्व बताया गया है। आपको बता दें कि maghi purnima के दिन कुछ धार्मिक कर्म संपन्न करने की भी विधि हमारे शास्त्रों में बताई गई है। प्रातःकाल नित्य कर्म एवं स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान विष्णु जी की पूजा अर्चना करें, फिर पितरों का श्राद्ध करें। गरीब एवं असहाय लोगों को भोजन, वस्त्र तथा कुछ पैसों का दान दें। तिल, कंबल, कपास, गुड़, घी, मोदक, चरण पादुका व अन्न आदि का दान करके पूरे दिन व्रत रखकर भोजन करना चाहिए और इस दिन सत्संग, कथा, कीर्तन में दिन रात बिताकर दूसरे दिन व्रत का पारण करना चाहिए। maghi purnima के दिन सत्यनारायण भगवान का व्रत रखकर सायंकाल कथा श्रवण करते हैं और maghi purnima को सत्यनारायण व्रत का फल अनंत गुना फलदायी माना गया है। दोस्तों, हिंदू मान्यताओं के अनुसार माघ स्नान करने वाले मनुष्यों पर भगवान विष्णु जी प्रसन्न रहते हैं तथा उन्हें सुख, सौभाग्य, धन, संतान तथा मोक्ष प्रदान करते हैं। दोस्तों, मघा नक्षत्र के नाम से माघ पूर्णिमा की उत्पत्ति हुई है। ऐसी मान्यता है कि माघ मास में देवता पृथ्वी पर आते हैं और मनुष्य रूप धारण करके तीर्थ स्थानों में स्नान, दान और जप करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि इस दिन तीर्थ स्थानों में गंगा स्नान करने से समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। दोस्तों, maghi purnima व्रत की विधि इस प्रकार है।
माघ पूर्णिमा के दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व उठकर पवित्र नदी, जलाशय या कुएं में स्नान आदि करना चाहिए और स्नान के बाद सूर्य मंत्रों का उच्चारण करते हुए सूर्य भगवान को जल अर्पित करना चाहिए और स्नान के पश्चात व्रत का संकल्प लेकर भगवान विष्णु जी की विधिवत पूजा अर्चना करनी चाहिए। फिर मध्याह्न काल में गरीबों को भोजन कराकर दान दक्षिणा देनी चाहिए। दान में तिल एवं काले तिल विशेष रूप से दान देना चाहिए। माघ माह में काले तिल से हवन और काले तिल से पितरों का तर्पण करना चाहिए। दोस्तों, माघ पूर्णिमा के दिन रात में चंद्रमा की पूजा करें। अर्घ देने के पश्चात ही व्रत का पारण करें। चलिए अब हम जानते हैं कि साल 2021 में माघ पूर्णिमा का पर्व कब मनाया जाएगा। तो सबसे पहले बता दें कि पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 26 फरवरी 2021 की दोपहर को तीन बजकर पचास मिनट पर होगी और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 27 फरवरी 2021 की दोपहर को एक बजकर सैंतालीस मिनट पर हो जाएगी। तो इस हिसाब से पूर्णिमा व्रत की तिथि 26 फरवरी 2021 दिन शुक्रवार को रहेगी और इस दिन चंद्रमा निकलने का समय शाम पाँच बजकर बीस मिनट पर रहेगा और स्नान दान की पूर्णिमा 27 फरवरी 2021 दिन शनिवार को मनाई जाएगी और स्नान के लिए शुभ मुहूर्त 27 फरवरी को ब्रह्म मुहूर्त में रहेगा और दान के लिए शुभ समय 27 फरवरी 2021 को सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।